जेहन दोस्तों मेरा आज अमशित पूरिन आप सभी का स्वाल करता हूँ मेरे एक और नए वीडियो पे आज का हमारा टॉपिक है कि बालों को कैसे जड़ने से रोकें वो भी नैचुरली जिससे आपके बालों पे कोई भी साइड इफेक्ट्स ना है सो गाइस देखो सबसे अच्छा चीज है बालों को जड़ने से रोकने के लिए एक उपाई मेरे पास है जो कि मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो कि बिल्कुल नैचुरल बिल्कुल नैचुरल और यह दोस्तों आप इसे अगर पैचान रहे होगे कि आप इसे पहचान सकते हो यह है पुदीना के पत्ते जी है दोस्तों और इन पुदीने के पत्तों से आपके बालों का जड़ना बिल्कुल कम हो जाएगा और यह कैसे होगा मैं आपको आगे वीडियो में बताता हूँ guys आपको करना क्या है कि इन पुदिने के पत्टों को आपको ज़ाधा कुछ नहीं, बस पानी में उबालना है अपने घर पे, आप एक बर्तन ले लो, उस पे कुछ पुदिने के पत्टे डालो, और इन पुदिने के पत्तों को आप अच्छे तरीके से उबालो, और छान лेना उबलने के बाद और वो जो पानी बचता है उस पे आप अपने बालों को लगातार एक से दो हपते तक लगातार आप सुभे में उससे वाश करो और वाश करने के बाद आपको 10 से 15 दिनों में आपको रिजल्ट दिखना स्टार्ट हो जाएगा मातर 10 दिन मैं आप से मांग रह को पहले मेरे भी बाल जड़ते थे मैंने इसे नेचुरली तरीके से यूज किया और मेरा बालों का जड़ना बिलकुल कम हो गया है अगर आप इन पुदिने के पत्तों से अपने बालों को जड़ने से बचा सकते हो तो इससे बैटर और कुछ नहीं हो सकता है क्यूंकि अगर आपके बाल एक बार उड़ गया है तो वो बापस कभी नहीं आने वाले हमेशा ध्यान रहें बालों का केर आपको जरूर करना अगर आपकी शादी नहीं हुई अभी तक तो आपको ज़्यादा करना क्योंकि एक बार गंजा हो जाने के बाद बालों को बापस लाना इंपॉसिवल और रही बाद ट्रांस्प्लांट वगरा की तो उसमें काफी खर् लाइक जरूर करना बबाई